नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। तो दोस्तों, अक्टूबर के एंड में यानी कि 27 और 28 अक्टूबर को RAS prelims की एग्ज़ाम्स की घोषणा हो चुकी है, शेड्यूल आ चुका है। अब उसमें स्पेशलिटी ये रही कि इस बार की हर बार जो है दोस्तों एक ही दिन आपके RAS prelims का एग्ज़ाम होता है। जहाँ तक मुझे पिछले 9-10 सालों का जो एक तरीके से एक्सपीरियंस है इन एग्ज़ाम्स के अपडेट संबंधित, तो उसमें एक दिन ही रहता है, लेकिन इस बार दो दिन एग्ज़ाम क्यों है, तो उसके पीछे रीज़न है दोस्तों कोरोना। और उसके साथ में एक और बात भी थी कि अगर आवेदनों की संख्या बढ़ती है, शुरुआती बारह दिनों में पचास हज़ार आवेदन आए, मैंने आपको अपडेट भी दिया है। और अगर आवेदन बढ़ते हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा संख्या में होते हैं, तो फिर 27 और 28 अक्टूबर के अलावा भी 29 या 30 अक्टूबर को एग्ज़ाम RAS prelims का आयोजन हो सकता है। अब इसके पीछे रीज़न मैंने आपको बता दिया, कोरोना के कारण जो है, जैसे अगर किसी एग्ज़ाम हॉल में 50 लोगों के बैठने की, 50 परीक्षार्थियों के बैठने की क्षमता थी, तो वो 25 हो चुकी है, 20 हो चुकी है। तो इसके कारण फिर आप समझिए कि कितने ज़्यादा एग्ज़ाम हॉल चाहिए, कितने ज़्यादा एग्ज़ाम सेंटर्स चाहिए। तो एग्ज़ाम सेंटर, एग्ज़ाम हॉल तो ऑलमोस्ट वही है जो पिछली भर्ती में थे, लेकिन अभ्यर्थी जो है वो अगर उतने आते हैं तो फिर ज़्यादा संख्या में एग्ज़ाम हॉल और एग्ज़ाम सेंटर की ज़रूरत पड़ेगी। इसीलिए अब वो चीज़ें तो बढ़ नहीं सकती, लेकिन जो एग्ज़ाम के दिन है वो एक से दो अब हो चुके हैं, दो से तीन या चार भी हो सकते हैं। और इसी बेस पे मैंने आपको पिछले वीडियो में कहा था कि परीक्षा तिथि में कुछ एक चेंजेस होने की संभावना, मतलब ये सत्ताईस और अट्ठाईस अक्टूबर नहीं बदलेंगे, बट उनतीस और तीस अक्टूबर उसमें और ऐड हो सकते हैं, मतलब दो की जगह तीन या चार दिन तक एग्ज़ाम जा सकता है। तो इसी बेस पे मैंने आपको कहा था कि प्रीलिम्स के जो है एग्ज़ाम डेट में परिवर्तन हो सकते हैं। अब कुछ एक बच्चों ने शायद सही से वीडियो देखा नहीं, शायद अन्यमनस्क होके देखा, कहीं और ध्यान था उनका, तो उन्होंने ये समझ लिया कि सर चाहते हैं कि एग्ज़ाम आगे बढ़े, तो बिल्कुल आपने गलत समझा है। मैं न केवल RAS prelims बल्कि कोई भी एग्ज़ाम को आगे बढ़वाने के पक्ष में नहीं हूँ, क्योंकि आज चाहे नहीं लेकिन कभी किसी समय मैं भी एक अभ्यर्थी रहा हूँ और उस बेस पे मैं समझ सकता हूँ कि जब आपकी तैयारी अच्छी खासी होती है और एग्ज़ाम यूँ ही आगे बढ़ जाता है तो कितना बुरा लगता है और कितना आप डिसअपॉइंटमेंट जो है आपको होता है दोस्तों। तो उस बेस पे बिल्कुल भी एग्ज़ाम आगे नहीं जाना चाहिए और मैं एग्ज़ाम आगे बढ़वाने के पक्ष में नहीं हूँ। टाइम पे परीक्षा हो, टाइम पे रिजल्ट आए, बच्चों को नौकरी मिले, यही मेरा ध्येय है, यही मैं चाहता हूँ। और उसी के साथ दोस्तों बात करते हैं RAS mains की, तो दिसंबर और मार्च के बीच में RAS mains exam हो सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, राजस्थान लोक सेवा आयोग RAS और अधीनस्थ सेवा भर्ती 2021 को समय पर पूरा कराने की कोशिश में है। प्रारंभिक परीक्षा सत्ताईस और अक्टूबर को, अट्ठाईस अक्टूबर को है। प्रारंभिक परीक्षा का नब्बे दिन की अवधि में रिजल्ट जारी करना होता है, उसके अंदर ही हो जाता है दो ढाई महीने में। और अब उसके दौरान जो है मार्च के आयोग दिसंबर से मार्च के बीच में जो है मेंस एग्ज़ाम कराएगा। अब मेरा ये पूर्वानुमान है कि जनवरी के आसपास होना चाहिए, क्योंकि अक्टूबर से जनवरी तक का वो टाइमिंग है जिसमें जो है मोस्टली नब्बे या सौ दिन बचते हैं I think, और इसमें जो है एग्ज़ाम हो सकता है। पिछली बार की अगर हम बात करें दोस्तों, देखिए कि RAS 2018 की प्रारंभिक परीक्षा पाँच अगस्त को कराई थी।
अब इस बार जो है, इस बार फिर जो है तेईस अक्टूबर को उसका रिज़ल्ट आया था। तो अब अक्टूबर में एग्ज़ाम है और रिज़ल्ट उसका कब आएगा, लगभग दिसंबर में। तो उसके बाद जो है इन्होंने जनवरी में एग्ज़ाम कराया था। तो अगर हम ऐसे देखें तो तुरंत ही अगर ये लोग कराना चाहें तो जनवरी में करा सकते हैं, बाकी फरवरी और मार्च का भी ऑप्शन है। तो ये कुछ महीने रहेंगे, मतलब अगले तीन या चार महीने प्रीलिम्स के बाद में, जहां आपके मेंस की एग्ज़ाम तिथि जो है वो भी घोषित की जाएगी। और जनवरी तक के पूर्वानुमान मुझे लग रहे हैं कि इतना ज़्यादा लेट नहीं करेंगे अगर कोई विवाद नहीं होता है। और बाद में सरकार ने आग्रह किया था तो आपको पता ही है वो सारी कहानी थी, इसलिए आगे बढ़ा दिया गया था। अब ये कुछ चीज़ें हैं जो ध्यान रखनी होंगी कि हाई कोर्ट में बहुत ज़्यादा जाती है RAS 2018, तो वो चीज़ें अब देखनी होगी। और नब्बे दिन में जो है, नब्बे दिन के अंदर ही रिजल्ट आ जाएगा। मैंने कई सारे वीडियोस में बताया, न केवल आर एस प्री बल्कि और भी जो भी अपने कंपटीशन एग्ज़ाम है, अगर उसमें अभ्यर्थियों की संख्या कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक ठाक है, तो उसमें नब्बे दिन यानी कि लगभग सौ दिन, तीन महीने आप लगा लीजिए रिजल्ट के लिए काफ़ी होते हैं। जैसे रीट का पूछते हैं बच्चे अक्सर छब्बीस सितंबर को एग्ज़ाम है तो कब तक आएगा रिजल्ट, इस साल के एंड तक आ जाएगा। तो ये चीज़ें अभी सरकार देखती है दोस्तों, और उस बेस पे जो है देखें तो दिसंबर से मार्च के बीच में आपके मेंस का एग्ज़ाम हो सकता है। अब कई सारे बच्चे कहते हैं ये सर तैयारी का ये मैटर रहता है तो आप आगे बढ़ाने मत कीजिए। तो मैं एक बार फिर से रिपीट कर लूँ, मैं किसी भी एग्ज़ाम को आगे बढ़वाने के पक्ष में नहीं हूँ। मैं तो यही चाहता हूँ कि एग्ज़ाम टाइम पे हो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो युवा हैं, जो अभ्यर्थी हैं, एक तरीके से मेरे परिवारजन हैं, जो सब्सक्राइबर और व्यूअर्स हैं, वो जॉब लगें, और उस बेस पे ही जो है ये सारी चीज़ें चलती हैं दोस्तों। तो दिसंबर से मार्च के बीच में आपके एग्ज़ाम है, मेंस हो सकता है। अब देखिए ये तो खैर पूर्वानुमान है, अब ऑफिशियल जो है एग्ज़ाम डेट भी जल्द ही जो है आ जाएगी, अपने प्रीलिम्स हैं उसके आसपास। बाकी दोस्तों जो भी अपडेट आएगी RAS 2021 से संबंधित तो मैं आप तक पहुंचा दूंगा वीडियोज़ और कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, नमस्कार।